नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों यूएसए के सेंट लुइस में टूर्नामेंट चल रहा है ग्रैंड चेस टूर का आखिरी पड़ाव सिंकी फील्ड कप, और इसमें आज जेफरी जियोंग का एक गेम मैं आपको लेकर के आया हूँ जिसमें उन्होंने विश्व के नंबर दो खिलाड़ी फाबियानो करूआना को पराजित किया और जेफरी के शतरंज कैरियर की ये सबसे बड़ी जीत है अगर रेटिंग के हिसाब से देखें तो। एक और बड़ी बात, अगर हम पिछला एक समय देखें, कोविड के पहले का समय, कोविड के आने के बाद जो टूर्नामेंट चालू हुए, एक कुछ बदल सा गया है। बदल ऐसे गया है कि पहले हम सुनते थे कि कार्लसन साल में एक आध मैच हारे तो हारे, करूआना साल में एक आध मैच हारे तो हारे। अब ये टूर्नामेंट में एक दो मैचेस हार रहे हैं, अब ये एक दो महीनों में टूर्नामेंट्स में मैचेस मुकाबले हार रहे हैं, क्लासिकल मुकाबले हार रहे हैं, कुछ ऐसी गलतियां कर रहे हैं जो पहले नहीं करते थे। तो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट पड़ा है खिलाड़ियों के मानसिक दबाव पड़ा है खिलाड़ियों के ऊपर, टूर्नामेंट्स की प्रैक्टिस उतनी ज़्यादा नहीं मिल पा रही है और नए जो खिलाड़ी हैं वो तेज़ी से उभर करके सामने आ रहे हैं। तो दुनिया जो शतरंज की है वो पूरी तरह से बदलती हुई नज़र आ रही है और आने वाले समय में ये घटनाक्रम, ये घटनाएँ और भी बढ़ेंगी। देखते हैं इस मुकाबले को क्या कुछ ऐसा हुआ कि अचानक फाबियानो करूआना को रिज़ाइन करना पड़ गया। तो ये मुकाबला शुरू हुआ नाइट एफ थ्री से, डी फाइव, जी थ्री किया यहाँ पर, सो सी फाइव खेला यहाँ पर फाबियानो करूआना ने, सो बिशप जी टू खेला यहाँ पर जेफरी जियोंग ने। आपको बता दें कि ये गेम जो है शुरुआत से ही जो है एक अलग ट्रैक पकड़ता चला गया। ई सिक्स किया यहाँ पर फाबियानो करूआना ने, so castle, now knight F six, D four किया यहाँ पर जेफरी ने, सो फाबियानो खेलते हैं C into D four, knight into D four और ई फाइव। अब जैसे फाबियानो करूआना यहाँ पे ई फाइव खेलते हैं तो यहाँ पर जेफरी खेलते हैं नाइट बी थ्री। तो अभी आप देख सकते हो कि वाइट के अभी ये तीन पीसेस बोर्ड पर नहीं निकले, मोस्ट ऑफ द टाइम ये नाइट ने मूव किया अभी फ़िलहाल और कैसल वो कर चुका है, लेकिन ब्लैक के अभी यहाँ पर कोई भी पीस बाहर नहीं निकले ऑलमोस्ट इस नाइट को छोड़ करके, अभी भी कैसल करना बाकी है। लेकिन ब्लैक के पास कंपनसेशन है, उसके दो पॉन सेंटर पर बहुत ही स्ट्रांग लग रहे हैं जो कि इंपॉर्टेंट स्क्वायर्स को यहाँ पर कंट्रोल कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर अगला मूव आता है फाबियानो करूआना का ए फाइव। तो आप यहाँ पर देख सकते हो एक तो कि आप सामने वाले पे दबाव भी बना रहे हो क्योंकि आपने अभी तक अपने पीसेस नहीं निकाले और आप सिर्फ पॉन से प्ले यहाँ पे कर रहे हो। अभी वो जो नाइट बी थ्री पे गया उसको फिर से आप यहाँ पर डिस्टर्ब करना चाहते हो। ओके, यहाँ पर बिशप जी फाइव खेला जेफरी ने, so A four, knight C one, तो वाइट का एक और पीस जो है वो अंदर यहाँ पर चला जाता है सी वन पर। अब फाइनली जो है यहाँ पर पीस निकालना शुरू करते हैं करूआना, बिशप ई सिक्स। अच्छा, आपको बता दें कि ये जो पोजीशन है इसमें ई फोर के बाद, मतलब सिर्फ दसवीं चाल के बाद गेम पूरी तरह से थ्योरी से बाहर जा चुका है। मतलब इससे पहले ऐसा गेम नहीं खेला गया। ई फोर एक नॉवेल्टी है, नॉवेल्टी मतलब पहली बार इस पोजीशन पे इस तरह की चाल जो है बोर्ड पर ऑफिशियली आई है। ओके, यहाँ पर डी फोर खेला करूआना ने। अच्छा, अभी भी आप देखें तो वाइट ब्लैक के पास एक्चुअली क्या है, ब्लैक के पास ये सेंटर बहुत ही अच्छा है और अभी भी उसको पीस निकालने बाकी हैं, लेकिन बोर्ड पर स्पेस ब्लैक ने गेन कर लिया है, जगह है उसके पास, कैसल नहीं हुई है, लेकिन वाइट को भी अभी यहाँ पर समस्या का समाधान करना है। ओके, यहाँ पर जेफरी खेलते हैं एफ फोर, इमीडिएटली जो है वो सेंटर को चैलेंज करते हैं जो सेंटर क्रिएट किया है यहाँ पर करूआना ने। तो करूआना चुपचाप खेलते हैं बिशप ई सेवन। यहाँ पे एफ ई फाइव वगैरह मारना उतना काम का नहीं है क्योंकि नाइट जी फोर आएगा। अगर आप bishop E seven queen E seven करते हैं तो उसके बाद अभी नाइट इंटू ई फाइव कभी भी आएगा। तो अगर आप मान लीजिए क्वीन डी फोर खेलते हैं तो नाइट सी सिक्स के बाद बहुत ही ज़्यादा कंपनसेशन यहाँ पर है ब्लैक के पास और वाइट के पीसेस अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं। ओके, तो करूआना का शायद यही प्लान था कि इसी तरह से एक्टिव चेस खेला जाए। बिशप ई सेवन खेला उन्होंने, तो यहाँ तक कोई गड़बड़ नहीं है, सब ठीक है। जेफरी नाइट डी थ्री खेलते हैं, knight C six, now bishop F three यहाँ पर किया जेफरी ने। और शायद इसका जो बिशप का प्लान था बिशप एफ थ्री लाने का कि कभी ना कभी इस बिशप से एक्सचेंज करेंगे, क्योंकि जब तक आपका पॉन यहाँ पे फिक्स है ये बिशप आपका बैड बिशप है, तो अपोनेंट का जो अच्छा खेल रहा बिशप है उससे बदल देना चाहिए। नाइट डी सेवन खेला यहाँ पर करूआना ने, so bishop into E seven. अब उनका वो बिशप बैड है जो ई सेवन पर रखा है क्योंकि आपका पॉन यहाँ पे फिक्स है डार्क कलर पे, तो अगर ये एक्सचेंज होता है तो उनको कोई समस्या नहीं थी, तो उन्होंने नाइट खेला, एक्सचेंज हुआ, queen E seven, knight D two, अभी एक और पीस बोर्ड पे आया, बी फाइव यहाँ पे। तो करूआना जिस रणनीति के तहत शुरुआत से खेल रहे थे उस पर कंटिन्यू थे और बोर्ड पर स्पेस जो है वो ज़्यादा ज़्यादा गेन कर रहे थे। ओके, यहाँ पर बी थ्री खेला आ, इस स्ट्रक्चर को चैलेंज करते हुए जेफरी ने। So now F six, okay, bishop H five check दिया, so now G six, F five. यहाँ पे शायद किसी मोमेंट में बिशप जी फोर डायरेक्ट भी आ सकता था, लेकिन ये ये भी चीज़ें जो है काम कर गई। Bishop F seven, F G six, H G six, bishop G four. Finally यहाँ पर करूआना ने bishop E six exchange offer किया, bishop E six, queen E six. अब इस पोजीशन को अपन फिर से देखते हैं नाइट एफ थ्री के बाद। अगर आप देखो ध्यान से तो ब्लैक का किंग सेंटर पर ज़रूर है, लेकिन आप देखो कि दूर दूर तक अभी उस पर कोई आक्रमण आता तो नज़र नहीं आ रहा है। अच्छा, जो पीसेस हैं आपके, चाहे दोनों नाइट हों या रुक हों, अभी आपको डायरेक्ट वाइट की तरफ से ऐसा कोई प्लान नहीं मिल रहा है, जबकि ब्लैक के पास अभी ऑप्शन खुले हुए हैं, उसका रुक ओपन है, आपके किंग पर टारगेट हो सकता है, उसका क्वीन है। तो यहाँ तक एक्चुअली थोड़ा सा बेहतर अगर कोई थे तो फाबियानो करूआना थे। जी फाइव करूआना ने यहाँ पे खेला जी फाइव मूव और इससे ऐसा लग रहा था कि वो आगे कंटिन्यू अटैक करना चाहते हैं। क्वीन ई टू खेला यहाँ पे जेफरी ने। सो अगली चाल यहाँ पर आती है नाइट डी एट, और एक्चुअली में ये जो मूव थी ये गेम में वो चाल बनी जो कि खेल को जो है एक अलग दर्जे पे ले गई। अब करूआना का आइडिया ये था कि नाइट को वो किंग साइड रख करके किंग साइड आक्रमण करना चाहते थे, लेकिन आप जैसे ही वो नाइट पीछे गया तो उन्होंने कौन सा स्क्वायर दे दिया, यहाँ पे बी फोर का स्क्वायर दे दिया। तो इमीडिएटली जो है तुरंत ही जेफरी ने यहाँ पे खेला नाइट बी फोर, और अब समस्या ये है कि ये नाइट ना सिर्फ बी फोर पे आया, वो डी फाइव पे आ रहा है। जो नाइट डी थ्री पे बहुत कुछ नहीं कर रहा था, अचानक जो है उसकी वैल्यू बढ़ जाती है।
ठीक है, रुक यहाँ पर बी एट खेला करूआना ने। So now knight D five अभी थ्रेट है, आप देख सकते हो नाइट सी सेवन का यहाँ पर थ्रेट है। सो, कासल कर लिया उन्होंने यहाँ पर। अब लेकिन जैसे ही आप कैसल करते हैं तो आप इस नाइट के आने से तो जो चांसेस थे इस तरफ अटैक वटैक होने के उतने जो थे अच्छे थे वो अब यहाँ पर कम हो जाते हैं। तो दरअसल ये नाइट के इम्प्रूव होने से जो किंग सेंटर पे सेफ था ना वो उसकी जगह आपको बदलनी पड़ गई। ओके, अब जैसे ही स्थिति बदली तो जेफरी ने इसका फ़ायदा उठाया। यही युवा पीढ़ी है नई, एच फोर करके जो अब आपका राजा यहाँ पे जो अब कमज़ोर दिख रहा है, यहाँ पे कमज़ोर नहीं था क्योंकि अटैक नहीं कर पा रहे थे, यहाँ पे तो अटैक कर सकता है वाइट। इमीडिएटली एच फोर किया, नाइट एफ सेवन डिफेंस पे आना पड़ा यहाँ पर करूआना को। Now H into G five, F into G five मारा, नाउ रुक एफ टू। अभी जरूरत पड़ने पे ये रुक भी जो है वो शिफ्ट होने के लिए यहाँ पे तैयार है और ये रुक आखिरी में बहुत काम आया, आप देखोगे। नाइट बी सिक्स खेला यहाँ पर करूआना ने, उनको लगा कि ये जो डी फाइव का नाइट है इसको एलिमिनेट किया जाए, तो क्वीन बी फाइव का एक पॉन जो है यहाँ पर दे दिया उन्होंने, बट उन्होंने मारा knight into D five, queen into D five, queen into D five, E D five, और ऐसा लगा कि गेम जो है वो संभल गया almost. A B three, A B three हुआ यहाँ पर और करूआना ने बहुत अच्छी चाल खेली डी थ्री, इस स्ट्रक्चर को भी तोड़ा और रुक इंटू बी थ्री मार लिया। ऐसा लग रहा था कि ये मैच जो है वो ड्रॉ में खत्म होने जा रहा है, लेकिन अगली दो चाल में खेल जो है पूरी तरह से पलट गया। क्या हुआ? आ, जेफरी ने खेला रुक ए सिक्स। अभी टारगेट क्या है? आ, जो सिंपल टारगेट है कि भाई रुक से यहाँ से चेक देना है, आप अगर कहीं गलत जगह हट गए तो यहाँ से जो है मात हो जाएगी आपकी, तो ये टारगेट था यहाँ पर। यहाँ पर रुक इंटू डी थ्री मार सकते थे करूआना, rook D three rook G six check आता, किंग एच सेवन के बाद ये गेम चलेगा, अभी ये गेम खत्म नहीं हो सकता क्योंकि आपका रुक अभी हैंगिंग है। ओके, बट यहाँ पर आ, एक गलती हो गई करूआना से, बहुत बड़ी गलती हो गई, मतलब छोटी मोटी गलती नहीं, उन्होंने रुक डी एट खेला, रुक जी सिक्स चेक आता है। प्रॉब्लम यह है कि अगर आप किंग एफ एट गए so knight into G five, और उसके बाद आप, आप देखिए कि पहली बात तो रुक इंटू ये आ रहा है, उसके बाद नाइट यहाँ पे आ रहा है, तो पूरी तरह से जो गेम खत्म हो जाता। तो उन्होंने खेला यहाँ पे किंग, अगर किंग एच एट खेलते सो रुक एच टू से चेकमेट लगा हुआ है, ठीक है। और तो इस इस पोजीशन में समस्याएं जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गई थी। यहाँ पर आ, मैच में क्या हुआ, मैच पे उन्होंने खेला रुक जी सिक्स चेक, तो king H seven and now rook F six. अब ये जो मूव था ये तो ठीक ही था, तो पहली तो गलती वो रुक डी एट के साथ हुई, दूसरी गलती यहाँ पे करूआना से होती, करूआना मार देते हैं रुक इंटू डी थ्री, मतलब रुक इंटू एफ सेवन जो है पूरी तरह से मिस हो गया यहाँ पर करूआना से। और अब आप देख सकते हो कि ये जो गेम है ये ख़त्म ही है, मतलब एक्चुअली मैं इसको क्या बोलें कि ये मिस हो गया या मजबूरी में खेलना पड़ा, but rook into D three के बाद यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया यहाँ पर फैबियानो करूआना ने। तो ऑलरेडी गेम जो है वो रुक जी सिक्स, जैसे रुक डी एट हटे और रुक जी सिक्स आए, इसके बाद ही गेम जो है यहाँ पर चला गया था, खासतौर पे इस मूव के बाद। अब समस्याएं जो है तरह तरह की हैं, आप देख सकते हो नाइट जी फाइव आ रहा है, रुक एच टू आ रहा है और गेम जो है वो यहाँ पर बच नहीं पाएगा।
तो आ, फाबियानो करूआना से देखिए अचानक से गेम कैसे स्लिप हो जाता है, एक अच्छी पोजीशन से आती है। यहाँ से देखिए सब खास तौर पे ओपनिंग में एक अच्छा पोजीशन आने के बाद, ख़ास तौर पे जब ये नाइट उन्होंने ये वाला स्क्वायर दिया, हाँ जब उन्होंने डी एट खेला तो एक तो नाइट बी फोर से फ़ायदा मिला और उसके बाद तो जवाबी कार्रवाई जिस तरह से उन्होंने आक्रमण किया, अपने अपने मोहरों को व्यवस्थित किया और आ, मौका लेने से चूकते नहीं है कि अगर आप पॉन सैक दे रहे हो तो पॉन सैक ले रहे हैं। तो जो भी युवा प्लेयर हैं आज के दौर पे, और आप देखिए कितनी जल्दी वो सत्ताईस सौ रैंकिंग हासिल कर ले रहे हैं सत्रह साल बीस साल में, तो उससे ये समझ में आ रहा है साफ तौर पे कि आने वाले समय में जो शतरंज होगा, जिस जो टॉप लेवल पे चेस होगा, वो वो बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल हो जाएगा। मतलब कि कब कौन किसको हरा देगा आपको पता नहीं लगेगा। जो जो एक एक छत्र राज्य जिसको बोलते हैं ना कि एक लंबे समय तक एक खिलाड़ी का जो जलवा कायम रहता था, मुझे लगता है कि वो सब कुछ अब बदलने जा रहा है या बदल चुका है। खैर आने वाले वक्त में हमें ये चीज़ें और भी अच्छे से समझ में आएंगी। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।